Channel पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि यूनिक videos की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना।
आपने एंजल ब्रोकिंग या फिर एंजल वन का नाम तो सुना ही होगा, बिल्कुल सुना ही होगा डेफिनेटली। एक ऐसा डिस्काउंट ब्रोकर जो कंटिन्यूसली हमेशा बैक टू बैक बार बार अपने एप्लीकेशन को अपडेट तो देता ही है, साथ ही साथ में उन अपडेट्स में एक से बढ़कर एक फीचर ऐड करता है, है ना। आ, एक फीचर आपने सुना होगा, अपने जो स्टॉक्स है उनको pledge करने वाला। pledge तो समझते होंगे, नहीं समझते? pledge मीन्स गिरवी रखना। इस प्रक्रिया में आप जो है अपने स्टॉक्स, अपने ब्रोकर को, यानी कि अगर हम एंजल वन या फिर एंजल ब्रोकिंग की केस में बात करें तो आप अपने स्टॉक्स इसके पास गिरवी रखेंगे एक निश्चित अमाउंट पर। लेकिन क्यों? वो इसलिए ताकि आपको कुछ अमाउंट आपके ब्रोकर के थ्रू दे दिया जाए और आप उस अमाउंट के ज़रिए कुछ और पैसा कमा सके, है ना। अक्सर ऐसा होता है ना कि कुछ लोग जो है वो आ, अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए अपने घर की कोई चीज़ या अपनी कोई चीज़ जो है वो किसी के पास गिरवी रखते हैं और कहते हैं कि आ, इतने इतने समय में जो है वो वापस कर देंगे, तब तक के लिए जो है वो उस चीज़ को जो गिरवी रखने वाली की बहुत ही स्पेशल हो सकती है वो दूसरा बंदा रख ले, है ना। तो उस फीचर को भी यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा इजी बनाया गया है pledge प्रक्रिया को। इसके बाद आ, कुछ फीचर ऐसे भी हैं जिनके थ्रू आप अपने सारे स्टॉक्स जो आपने कभी बाय किए होंगे और सेल किए होंगे उनके बारे में यहाँ पर आपको जानकारी मिल जाती है इजीली कि आपने आ, कितना प्रॉफिट लिया, इंटरडे में कितना प्रॉफिट लिया या लॉस लिया है, है ना, और कितनी बार आपने बाय किया, सेल किया, ये सारी जानकारियाँ ये भी यहाँ मिल जाती है। इसके बाद उफ, सबका सब अगर मैं यही बता दूंगा तो आप आगे वीडियो कैसे देखेंगे। नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त अजय साल्वे और शुरू करने वाला हूं ये वीडियो, तो बने रहिए आज के इस वीडियो में। बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है। एंजल ब्रोकिंग के के एक से बढ़कर एक फीचर्स इस वीडियो में आपको बताए जाएंगे, है ना, तो बने रहिए।
video को शुरू करने से पहले कुछ हमारी पुरानी फॉर्मेलिटीज़, वही जो सज्जन अभी तक WhatsApp group tech assistant for blind के अभी तक नहीं जोड़ा है तो वो about page में आए, उसके बाद आपके लिए वहाँ पर लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम का भी और WhatsApp के लिए गूगल फॉर्म का भी। अब यहाँ पर गूगल फॉर्म में जाइए, वहाँ पर आपके लिए एक नियमावली दी हुई है, उसे सुनिए और उस नियमावली को ध्यान से सुनने के बाद आपको एक नियम पूछा जाएगा, उस नियम को वहाँ पर आपको टाइप करना है, then submit करना है, है ना, पूरा फॉर्म भर के। Then आपको शीघ्र अतिशीघ्र हमारे द्वारा जो है वो ऐड कर दिया जाएगा ग्रुप में। तो ये तो रही WhatsApp ग्रुप और telegram group की बात। फीमेल्स के लिए अलग से डेडिकेटेड ग्रुप है tech assistant for be female. आप लोगों से भी जो भी फीमेल्स है, निवेदन है कि यदि आप इंटरेस्टेड है ग्रुप में जुड़ने के लिए तो ज़रूर WhatsApp वाले ग्रुप में उसी पद्धति से जिस पद्धति से अभी मैंने बताया फॉर्म को खोलना है, फिलअप करना है, बस। तो अब हम जो है वो आज का video शुरू करने वाले हैं। एक बात और कि इस video में भी हम किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन नहीं लेने वाले। कारण सिंपल, पिछले video में भी किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन नहीं आया कमेंट के थ्रू, लेकिन इस video में भी अगर आप लोग चाहें तो क्वेश्चन कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में। हम कोशिश करेंगे कि आपकी उस जिज्ञासा को यथासंभव यथाशीघ्र जल्दी से जल्दी जो है सुलझा दिया जाए। तो हम चलते हैं। एंजल ब्रोकिंग खोल रखा है मैंने। जिन फीचर्स की मैं आपके साथ बात कर रहा था वो पोर्टफोलियो में है, आइए देखें।
Angel 1. Selected. Watchlist. Tab. Portfolio. Tab.
जो भी नए मेंबर्स या नए लिसनर्स हमारे होंगे उनको मैं बता दूं कि एंजल ब्रोकिंग पर हम ऑलरेडी एक video बना चुके हैं जो कि हमारी स्टडी ऑफ शेयर मार्केट की playlist जो बन रखी है इस सीरीज़ की, उसमें ऑलरेडी अवेलेबल है, तो आप देख सकते हैं। हालांकि काफ़ी सारे फीचर्स इसमें एक्स्ट्रा जुड़े हुए हैं, तो आज उनमें से ही कुछ फीचर्स हम देख रहे हैं। पोर्टफोलियो पर भी अलग से एक डेडिकेटेड video बन, बना रखा है हमने, लेकिन उस समय तक भी ये जो फीचर जो आज हम जिनका जिक्र करने वाले हैं वो नहीं आए थे।
तो मैं आपको बता दूं, होम, ओवरव्यू और बैक से ऊपर ये सारे टैब मिलेंगे। देखिए बता दूं, Watch list, Portfolio, Orders, Funds.
Selected. Watch list. Tab. Portfolio. Orders. Tab. Funds. Tab.
इससे सबसे पहले एक और है
Selected. Watch list. Discover. Tab.
Discover वाला टैब। ओके, तो आज हमारी ज़रूरत पोर्टफोलियो से है, तो हम पोर्टफोलियो जो है वो देख लेते हैं।
Portfolio. Tab.
उसके बाद आप लोगों को किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या किसी भी फीचर में, चाहे वो डिस्कवर हो या और किसी भी ऑप्शन में, विकल्प में आपको मिल रहा है और आप उसको नहीं समझ पा रहे हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। पोर्टफोलियो को खोलूँ, यहाँ पर डबल Tap किया है मैंने,
Portfolio. Angel broken on top. Screen recorder on bottom. Equity. Angel 1. Selected. Portfolio. Tab.
तो हम पोर्टफोलियो खोल चुके हैं। अब सबसे ऊपर हम फिंगर रखेंगे,
Unrealized G per liter minus symbol quantity ask price F and O.
ठीक है। तो यहाँ से हम देख लें,
Commodities. Currency. Mutual funds.
Right swipe कर रहे हैं हम।
Bonds.
इन सभी विकल्पों को हम ऑलरेडी डिफाइन कर चुके हैं पोर्टफोलियो वाली वीडियो में।
Equity.
Sorry,
Symbol quantity ask price unrealized G per liter LTP. Unrealized G per liter minus 18,600. Verify to sell.
ठीक है। तो ये जो
Unrealized G per liter minus verify to sell.
Option है
Unrealized G per liter minus verify to sell.
Unrealise जी पर लीटर, यानी कि ये जो इसको बोल रहा है, यानी प्रॉफिट एंड लॉस इसका मतलब है, है ना, पी एल का मतलब। तो G means gross profit and loss. यहाँ पर देखिए पहला विकल्प जस्ट इसके नीचे
Unrealized G per liter minus 18,000. Verify to sell.
Verify to sell, ठीक है। जनरली क्या होता था, यदि हमें आ, आज अपना पिन वेरीफाई करना है अपने डीमेट अकाउंट से कोई भी स्टॉक बेचने के लिए, तो ऑब्वियसली हमें वैसे पता नहीं होता था कि जो है वो आज आ, फला फला स्टॉक, मतलब कौन सा स्टॉक कहाँ पर चला जाएगा। लेकिन हम क्या करते थे कि स्टॉक को खोलते थे, फिर उसमें सेल ढूंढते थे, then फिर प्रोसीड वगैरह सब करते थे, है ना, इतनी सारी प्रोसेस करते थे। तो उतना जो है वो इन्होंने हमारा समय बचा दिया है। अब क्या क्या है देखिए,
Verify to sell.
सीधा ये विकल्प यहाँ पर दे दिया है। इस पर डबल टैप करते हैं एक बार।
One step verification process. M info button.
जी, यही वाले विकल्प की मैं आपके सामने अभी बात कर रहा था कि सबसे पहले जैसे पोर्टफोलियो में कोई स्टॉक है उस पर डबल टैप किया, फिर वहाँ पर सेल ढूंढा, फिर फिर क्वांटिटी वगैरह सब आ, सही करके या अमाउंट डाल के कि, किस अमाउंट पर आपको बेचना है, ये सब करने के बाद सेल बटन पे फिर हिट किया, then ये वाला विकल्प आता था। थोड़ा प्रोसीजर लंबा होता था।
है ना। फिर बेशक आपको उस स्टॉक के लिए टारगेट लगाना हो या नहीं लगाना हो, वो उस दिन बेचना हो या नहीं बेचना हो, लेकिन फिर आप एटलीस्ट वेरीफाई करके तो रखते थे वहीं से। लेकिन अब यहाँ से क्या करना है, केवल वेरीफाई टू सेल पर डबल टैप करना है और ये देखिए ये वाला जो नोटिफिकेशन है इसका डायलॉग बॉक्स ये खुल गया, देखिए इसमें,
You will be redirected to the CDSL website to verify your transaction. Use TPIN sent on SMS and email by CDSL.
ठीक है। तो यहाँ से ये हमें बता रहा है कि आपको CDSL की वेबसाइट पर जो है वो रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। आपके एसएमएस या ईमेल पे एक टी पिन भेजा गया है, उसे आप जो है वहाँ पर यूज़ करें। वहाँ पर टी पिन डालने के लिए विकल्प आता है, उस पर आप जो है वो पिन डालें और प्रोसीड कर दें। उसके बाद आपके पास ना एक ओटीपी आता है, उस ओटीपी को डालें, उससे आपका जो ये वेरिफिकेशन है वो कंप्लीट होता है, है ना। तो यानी कि पिन तो आपका किसी के भी पास जा सकता है, लेकिन ओटीपी तो डेफिनेटली आपके मोबाइल या ईमेल पे आएगा। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी हो जाती है, ठीक है, कि आपको आपने आपने जो स्क्रिप्ट्स थी, स्टॉक्स थे, वो बेचे हैं या नहीं, या बेचने हैं या नहीं, है ना, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है।
Proceed. Button.
यहाँ से प्रोसीड कर सकते हैं।
Regenerate TPIN.
In case आपके पास पिन या ईमेल या एसएमएस पे पिन आया हो लेकिन आप भूल गए या वो आपसे डिलीट हो गया, तो यहाँ से रीजनरेट कर सकते हैं, ठीक है।
Proceed. Button.
यहाँ से अगर आपके पास पिन ऑलरेडी है तो जाइए और यहाँ पर आपके लिए एक बॉक्स खुले, जैसा कि मैंने आपको बताया टी पिन के लिए, और वहाँ पे टी पिन डालिए और उसके बाद प्रोसीड कीजिए, देन ओटीपी आएगा, कॉपी कीजिए, डालिए, देन वेरीफाई कर दीजिए, ठीक है। तो आपके स्टॉक्स सारे के सारे जो है आपके ब्रोकर को मिल जाएंगे बेचने के लिए, आ, उसके पास राइट्स आ जाएगा बेचने का, है ना। तो यहाँ से हम बैक करते हैं,
Navigation bar. Back. Button.
बहुत ज़्यादा टफ नहीं है,
Angel 1. Verify to sell.
ठीक है। तो वेरीफाई टू सेल देख लिया हमने,
More. Button.
मोर, ठीक है, ये मोर वाला विकल्प है। जस्ट वेरीफाई टू सेल के रा, राइट में राइट स्वाइप हम जब करते हैं तो ये विकल्प आता है, इस पर डबल टैप करें,
Profit and loss. Profit and loss.
ठीक है। पहला विकल्प आता है आपके लिए profit and loss,
Increase margin.
increase margin, यानी कि ये जो विकल्प है यहाँ से हम हमारे स्टॉक्स को pledge कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले हम प्रॉफिट एंड लॉस देख लेते हैं,
Profit and loss.
ठीक है, इस पर डबल टैप करते हैं,
Angel broking. Angel 1. Button. P and L. Equity.
ठीक है। यहाँ से हम राइट स्वाइप कर रहे हैं, P L P and L equity यानी profit and loss,
2021 22.
ये जो हमें बताएगा यहाँ पर twenty twenty one dash twenty two, यानी कि 2021 और दो हज़ार इक्कीस बाईस यानी फाइनेंशियल ईयर है, इसके बताएगा कि इन फाइनेंशियल ईयर में हमने कौन से स्टॉक लिए बेचे हैं।
Total. Total realized G per liter.
ठीक है, टोटल
11, 52,603.
अभी तक का जो है टोटल कितने रुपए का हमने लेन देन कर लिया है, कितने रुपए का खरीदी बेची कर लिए।
51,900. 11, 52,603.
देखिए
Total realized G per liter. 11, 52,603.
ग्यारह लाख बावन हज़ार अराउंड लगभग इतने रुपए तक का जो हम लोग मतलब ट्रेड कर चुके हैं।
51,900.
इतना जो है वो आ, आ, जाने इसके हिसाब से इनकम या ये कही कहिए कि प्रॉफिट या लॉस हो रखा है है ना, दोनों काउंट करेगा, प्रॉफिट भी और लॉस भी दोनों ही तरह से, इसलिए वो फिफ्टी वन थाउजेंड तक पहुंचा दिया।
Plus 4.50%.
ठीक है, प्लस फोर पॉइंट फाइव इतना परसेंट तक का जो है रिटर्न।
Symbol.
अब यहाँ से सिंबल्स आएंगे, या मतलब स्क्रिप्ट के सिंबल बताएगा, स्टॉक का सिंबल है ना, जैसे कि सपोज आपका एक कोई स्टॉक है जिसका कि नाम आ, क्या कह सकते हैं आप, S B S B I है, है ना, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, तो उसका सिंबल है एस बी आई एन, है ना। तो इसी प्रकार से यहाँ से उसके जो वो स्टॉक का सिंबल बताएगा,
I. Sell value.
Buy and sell value दोनों चीज़ें बताएगा, है ना। आ, हम जो है वो राइट स्वाइप करते जा रहे हैं, ये सारे टाइटल बता रहा है, एक तरह का टेबल है कि इसमें क्या-क्या बताएगा, आपको समझना है कि पहले क्या बताएगा उसके बाद क्या बताएगा, यानी पहले बताएगा स्टॉक का नाम, सिंबल यानी कि उसका, उसके बाद बाय और सेल वैल्यू बताएगा, है ना, फिर उसके बाद क्या बताएगा देखें,
Realized.
रियलाइज्ड, है ना, उसके बाद
Gain slash loss percent.
यानी गेन या लॉस, यानी कि प्रॉफिट हुआ है या बेनिफिट हुआ है, सॉरी या लॉस हुआ है, उसका जो है परसेंटेज बताएगा।
P per liter intraday.
Profit and loss intraday का भी बताएगा कि इंट्राडे में उस स्टॉक से हमने कितना कमाया है।
P per liter delivery.
उसके बाद डिलीवरी में, डिलीवरी में उस स्टॉक से कितना कमाया है, देखिए ज़रा,
Angel 1. Adani Ports, 42,536, 43,615, 1,079, plus 2.54%, 531, 547.
ठीक है। तो इसमें समझ लीजिए लगभग पूरा पूरा बताने की बजाय हम ये समझ लेते हैं कि बयालीस हज़ार रुपये का लगभग लगभग जो है हमने अदानी पोर्ट में ट्रेड किया हुआ था, ठीक है।
अब बयालीस हज़ार रुपये का ट्रेड किया, उसमें around forty three thousand rupees तक का जो है वो आ, मतलब सेल हमने खरीदा बयालीस हज़ार रुपये में और बेचा तिरालीस हज़ार रुपये में, यानी कि लगभग लगभग एक हज़ार रुपये का प्रॉफिट ना। अब उसके बाद उसमें दो प्रकार की जो है वो मैंने ट्रेडिंग की है कभी कभी इंट्राडे भी और डिलीवरी भी। तो उसमें जो है देखिए प्रॉफिट फिर से एक बार सुना देता हूँ आपको।
Angel 1. Adani Ports, 42,536, 43,615, 1,079, plus 2.54%, 531, 547.
ठीक है, ये 531 ये इंट्राडे है और 547 ये हुआ डिलीवरी में। अच्छा, उससे पहले उसने 1079 बोला, तो आप 531 और 547 को जब जोड़ देते हैं तो 1078 आता है। तो 79 मतलब क्यों? वो इसलिए क्योंकि कुछ पैसे में भी होते हैं, जैसे आ, वो हो सकता है कि 51 पैसा five thirty one rupees and fifty one पैसा हो और इधर फिफ्टी टू पैसा हो या सिक्सटी थ्री पैसा हो, कुछ भी हो सकता है। तो ये जो ऊपर के जो पैसे में होते हैं ना, ये काउंट नहीं करता, इनको जो है वो राउंड फिगर में ही बता रहा है। ठीक है, अब आगे और देख लेते हैं हम एक आधा script।
Alican Cast, 7,880. Arvind Fashion. Alican Cast, 7,880, 7,947, 67, plus 0.85%, 67, 0.
देखिए ये इसको समझिए, है ना, ये एक
Alican Cast, 7,880, 7,947, 67, plus 0.85%, 67, 0.
ठीक है, इसमें परसेंट भी बता दिया और ये भी बताया कि मैंने कितने रुपए में इसको टोटल कितने रुपए में ख़रीदा है और कितने रुपए में बेचा है। उसके बाद टोटल रियलाइज यानी कि अभी तक का सेल बाय में कितना प्रॉफिट या लॉस हुआ, तो सिक्सटी सेवन रुपीज़। उसके बाद फिर से एक बार सिक्सटी सेवन रुपीज़ बताया उसने, यानी कि इंट्राडे है ना, और ज़ीरो यानी कि डिलीवरी, यानी डिलीवरी में मैं जो इसको लेकर ही नहीं गया था, मैंने जो है वो सेम डे लिया और बेच दिया था, तो उसके लिए मुझे सिक्सटी सेवन रुपीज़ मिले थे, है ना, इंट्राडे में ट्रेड करने पे। और एक बार देख ले दूसरा,
Arvind Fashions, 12,180. Ashok Leyland, 13,305, 13,585, 279, plus 2.10%, 0, 279.
देखिए अब ये अशोक लेलैंड, ठीक है, अब इसमें भी इंट्राडे में ज़ीरो है, देखिए,
Ashok Leyland, 13,305, 13,585, 279, plus 2.10%, 0, 279.
ठीक है, पहला टू हंड्रेड एंड सेवेंटी नाइन कि अभी तक का टोटल प्रॉफिट इससे कमाया मैंने, और उसके बाद परसेंट में कि वो आ, कितना परसेंट होता है, उसके बाद ज़ीरो यानी कि इंट्राडे में ज़ीरो और लास्ट में टू सेवेंटी नाइन। ओके,
BHEL, 7,300. Balrampur Chini, 19,001, 19, 305, 305, plus 1.60%, 146, 158.
ठीक है, अब इधर दोनों चीज़ें आ गई, एक बार 146, 158 है ना, ये दोनों चीज़ें बता रहा है। और आ, इसमें जो है 146 इंट्राडे का है और 158 ये जो लास्ट वाला है वो डिलीवरी है, ठीक है। और उससे पहले रियलाइज़ कितना है,
B A Balrampur Chini, 19,001, 19,305, 305, plus 1.60%, 146, 158.
ठीक है, तीन सौ पाँच रुपये जो है ये टोटल बता रहा है प्रॉफिट। तो अगर आप 146 और 158 को जोड़ देते हैं तो 304 आता है। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कि कुछ पैसे भी होंगे जो कि ये जिनका जिक्र नहीं करता, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, इस स्क्रिप्ट को एक बार इस पर डबल टैप करते हैं, है ना, देखते हैं इसमें क्या क्या ऑप्शन आते हैं। यहाँ पर डबल टैप किया बलरामपुर चीनी पे,
Balramshan. Balramshan, NSE, dash, Balrampur Chini Mills Ltd, dash. P per liter short term, 158.28, P per liter long term, 0.00.
ठीक है, यानी कि शॉर्ट टर्म ये बता रहा है कि पी एल यानी कि प्रॉफिट या लॉस हुआ है एक सौ अट्ठावन रुपये और अट्ठाईस पैसे के समथिंग, ठीक है। और लॉन्ग टर्म में कोई भी पैसा जो है वो गेन नहीं किया है हमने, ठीक है, लिया था और बेचा था।
Sell. Buy.
देखिए सेल या बाय व्यू ट्रांजैक्शन, ठीक है।
View transactions.
यहाँ पर व्यू ट्रांजैक्शन पर हम आते हैं। पहले मैं बता दूं कि सेल जो है सबसे लास्ट में है। ओवरव्यू होम और बैक बटन जो होते हैं हमारे फ़ोन में, उसके ऊपर जो होम बटन होता है उसके ऊपर जो है वो जस्ट ऊपर आए हैं, तो यहाँ पर सेल बटन है, यहाँ से हमने लेफ्ट स्वाइप किया है, ओके, देन बाय आया है, फिर ये आया है व्यू ट्रांजैक्शन, यहाँ पर डबल टैप करते हैं,
Angel Broking. Angel 1, button.
ठीक है, ये खुल गया है। अब यहाँ पर सब आ, हमें बताया जाएगा एग्जैक्टली कब कब ये स्टॉक लिया गया या कब कब बेचा गया, ओके,
Transactions. 2021-22. Balramshan. Dash. Balrampur Chini Mills Ltd.
ठीक है, उसका कोड भी बता रहा है और पूरा नाम भी बता रहा है, ठीक है। हम यहाँ से राइट स्वाइप करते जा रहे हैं, बताने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए।
Dash. Trade date.
यहाँ से ट्रेड डेट, ओके, ये पहली इसका टेबल का पहला टाइटल हो गया,
Type.
और टाइप उसके बाद यानी कि इंट्राडे या फिर डिलीवरी,
Die.
क्यू टी वाई यानी कि क्वांटिटी, प्राइस किस प्राइस पे बेचा या ख़रीदा गया,
Price. Prod. Type.
ठीक है,
Angel 1. November 22nd, 2021. Sell 30, 321.00. Delivery.
इसको ध्यान से सुने,
November 22nd, 2021. Sell 30, 321.00. Delivery.
ठीक है। ये 321 पे जो है वो सेल किया गया है। इससे पहले ज़रा सुन ली सुन लेते हैं, ये डिलीवरी में से सेल किया गया है, ठीक है, यानी कि फाइनली ये सेल हो गया, जो आपने ख़रीदा था उसको फाइनली जो है वो डिलीवरी से सेल कर दिया गया है, इसको उसके बाद ख़रीदा नहीं गया, ठीक है, इसलिए डिलीवरी में से जो बता रहा है। अब स्वाइप कर, कर देते हैं एक बार,
November 18th, 2021. Buy 30, 315.36. Delivery.
ठीक है, तीन सौ पंद्रह रुपये और छत्तीस पैसे में इसी को बेचा गया था तीन सौ इक्कीस रुपये में। ठीक है, जो पीछे इक्कीस नवंबर बताई गई थी,
November 22nd, 2020.
Sorry बाईस नवंबर।
November 18th, 2021. November 18th, 2021. I 30 318.00 intraday.
देखिए यहाँ पर उसी दिन यानी कि 18 नवंबर को तीन सौ अट्ठारह रुपये पे जो है मैंने इसको बाय किया था इंट्राडे में। ठीक है, ये बता रहा है।
November 18th, 2021. Sell 30 323.00 intraday.
ठीक है, थ्री ट्वेंटी थ्री पे इसको वापस बेच भी दिया, तो ये इंट्राडे हो गए।
Screen recorder. Stop recording.
ठीक है, ये तो ये आ, मैंने आपको बता दिया कि इनमें डेट वाइज कहाँ से कैसे चेक करते हैं देखते हैं, है ना।
Angel broking.
और इसके अलावा किस स्टॉक में कितना प्रॉफिट है लॉस या कितनी बार इंट्राडे या डिलीवरी में कितना कितना बेनिफिट ले चुके हैं, ये सब हमने इसमें देखा। अब यहाँ से बैक आ जाते हैं बाहर।
Navigation bar. Back. Angel broking. Balrampur Chini. Navigation bar. Back. Button.
आपको अगर वापस से इन स्टॉक्स में और पोजीशन बनानी हो, यानी कि ख़रीदना हो इंट्राडे या डिलीवरी के लिए, तो आप यहाँ से भी ले सकते हैं, है ना। एक तरह से आपकी फेवरेट स्टॉक लिस्ट में आपके फाइनेंशियल ईयर में ये जुड़ गया है। यहाँ से बैक कर रहे हैं,
Angel 1. More button.
ठीक है,
Profit and loss. Profit and loss.
ठीक है, ये प्रॉफिट एंड लॉस। यहाँ से अब एक बार और स्वाइप करते हैं, इंक्रीज मार्जिन, है ना, वो कैसे होगा, इंक्रीज कैसे होगा हमारा मार्जिन?
Increase margin.
मार्जिन बढ़ने के लिए ऑब्वियसली हमें कुछ ना कुछ जो है उसको देना होगा, तो यहाँ हमें अपने स्टॉक्स को देने पड़ेंगे, यानी कि स्टॉक्स इसके पास गिरवी रखने पड़ेंगे। ठीक है, गिरवी रखने में ये कंडीशन है कि अगर हम जो भी इसके द्वारा दी हुई अवधि है उसमें अगर हम इसका पैसा नहीं चुका पाए तो ऐसी स्थिति में ये हमारे स्टॉक बेच सकता है और अपना जो पैसा है वो वसूल कर सकता है। और ऑब्वियसली दिखती बात है, अगर आपकी कोई चीज़ दस रुपए की है और आपको पैसों की ज़रूरत है तो कोई भी आपको दस रुपये पूरे तो नहीं देगा, है ना। नहीं तो सीधी सीधी बात है, आपने दस रुपये में खरीदी और दस रुपये में बेच दी, आपका तो कोई लॉस नहीं हुआ, बेशक बेनिफिट नहीं हुआ लेकिन लॉस भी नहीं हुआ। तो ऐसे केस में वो क्या करेगा, आपको लॉस हो इसलिए या तो आप आपको आठ रुपये देगा या सात रुपये देगा, नौ रुपये देगा, यानी किसी हाल में कम ही देगा।
Increase margin.
इंक्रीज मार्जिन पर डबल टैप किया,
Angel broking. Navigate up. Button.
ठीक है, यहाँ से हम स्वाइप करते हुए चलते हैं।
Increase margin. Hindustan Media Event. Quantity. Amount. 16,501.64.
ठीक है, इस, इस आ, हिंदुस्तान मीडिया एक आ, जो स्टॉक है मेरे पास, इसको अगर हम गिरवी रख देते हैं यानी कि pledge करते हैं तो ये हमें इतना अमाउंट देगा।
Increase mar- Hindustan Media Event. Quantity. Amount.
16,501.64.
यानी कि लगभग साढ़े सोलह हज़ार रुपये ये हमको देगा। और अगर हम देखें कि हमने जो वो कितने स्टॉक ख़रीद रखे हैं तो ये लगभग अट्ठारह हज़ार रुपये से ज़्यादा है। काफ़ी ज़्यादा वैल्यू के है ये स्टॉक, है ना? तो ये हमको कम ही दे रहा है।
Checked. Tick box.
और यहाँ पर ये जो है वो चेक्ड है, ओके? अगर हमें चाहिए कि हमें ये वाला स्टॉक गिरवी नहीं रखना है तो हम इसको अनचेक्ड कर देते हैं यहाँ से, ठीक है?
300. Edit box.
ये इसकी क्वांटिटी टोटल, सॉरी, ये थ्री हंड्रेड रुपीज़ क्वांटिटी है। लगभग सत्ताईस हज़ार रुपये तक का जो है वो आ, ये वैल्यू है इनकी, है ना? ये हमें केवल सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये ही दे रहा है, ठीक है?
NMDC Ltd. Quantity. Amount. 5,990.61.
अब इसमें ये एन एम डी सी भी ले रखा है मैंने, तो इसमें जो है वो five thousand nine hundred rupees हमको समथिंग दे रहा है, है ना?
Checked. Tick box.
यहाँ से चेक्ड यानी कि सेलेक्टेड है,
54. Edit box.
ठीक है? क्वांटिटी ट्वेंटी फिफ्टी फोर है, ठीक है? और लास्ट में ये वाला विकल्प है, देखिए ज़रा,
Create margin. Button.
Create margin, यहाँ से इसकी कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है, मैं लेफ्ट स्वाइप कर रहा हूँ,
Terms and conditions. On tapping create margin, you accept. Pledge charges per script 20 plus 18% GST.
ठीक है? यानी कि आप जितने भी स्टॉक्स को यहाँ पर प्लेज करते हैं तो उनके लिए बीस रुपये और जीएसटी जीएसटी लेगा। यानी कि सपोज़ आप जो है वो हिंदुस्तान मीडिया को यहाँ पर गिरवी रखते हैं, उसके साथ एनएमडीसी को रखते हैं, तो बीस और बीस चालीस रुपये जो है ये आ, एक तो इसके चार्जेस है, उसके बाद इन पर जो भी जीएसटी लगेगा वो लगेगा, है ना? तो लगभग अट्ठारह परसेंट तो मेरे ख्याल से लगेगा, तो इतने रुपए आपको एक्स्ट्रा पहले वो भी देने पड़ेंगे, है ना? कुल मिला के घाटे का सौदा, लेकिन अगर ज़रूरत आन पड़ी तो करना ही पड़ता है।
87,215.01. Additional margin.
ये एडिशनल मार्जिन हमें कितना दे देगा ये सुन लीजिए।
87,215.01.
और अभी मैं आपको बता दूं कि लगभग यहाँ पर अभी मेरा one lakh and thirty one thousand rupees के समथिंग समथिंग इन्वेस्टेड है, और ये इसके अगेंस्ट में हमें एट्टी सेवन थाउजेंड के समथिंग समथिंग मार्जिन दे रहा है या आ, अलग से ट्रेड करने के लिए पैसे दे रहा है, है ना? तो ये टोटली घाटे का सौदा दिखता है, है ना? अगर मेरी ज़रूरत नहीं है तो। अब क्या करना है कि अगर मुझे चाहिए ही चाहिए तो
Terms and conditions. Create margin. Button.
ये क्रिएट मार्जिन वाला बटन है, इस पर जैसे ही हम डबल टैप करते हैं तो ये हमें लेकर जाएगा CDSL की वेबसाइट पे। अब CDSL की वेबसाइट पे वही वाली प्रोसीजर, पिन डालिए, ओटीपी डालिए और वेरीफाई कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद जो है आपके जितने स्टॉक्स आपने सेलेक्ट कर रखे हैं वो सारे के सारे आपके ब्रोकर को दे दिए जाएंगे। लीजिए ब्रोकर साहब, जब आपकी इच्छा हो तब आप इन स्टॉक्स को बेच सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है pledge करने के साथ साथ हम अपने राइट्स बेचने और ख़रीदने के इस स्टॉक को जो भी है ये अपने ब्रोकर के साथ साझा कर देते हैं, उसके बदले में कुछ पैसे ले लेते हैं, ठीक है। तो मेरे ख्याल से मैं आपको ये दोनों तीनों चीज़ें जो मैं यहाँ पर बताने के लिए आया था मैं बता चुका और समझाने में शायद सफल भी रहा हूँगा। किसी प्रकार की कोई त्रुटि है या कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आ रही हो तो आप कमेंट बॉक्स में आइए, कमेंट लिखिए और बताइए कि आपको मुझसे क्या जानना है या किस चीज़ में क्या मिस्टेक है और इसको मुझे सुधारना चाहिए या कोई क्वेश्चन है ना। तो फ़िलहाल के लिए तो मैं विदा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत।